आह अध्य विजुन के ऑफ्सक्राइब ŞuAN- आप आप छोभेलों को प्र सिक्ั้क नुँए विडियो पर सगातीbour़ से दोस्त आज मत वीडियोत करेंगे MSWord के बारे में, जिसको MSWord के बारे में कुछ जानकरी नहीं है, इस वीडियो को एंड तक देखिए, अगर जानकरी है तो बहुत अच्छा है, ठीके, इस वीडियो पे हम कुछ बेसिक चीज, Microsoft Office का डिस्कस करेंगे, ठीके, सबसे पहले आपको Microsoft Office अपन करने के लिए आपको स्टार्ट पे जाना है, ठीके, यहां पर आप भी सर्च कर सकते, MSWord और Microsoft Word, आप यहां पर वार्ड भी सर्च कर सकते, ठीके, देन आपको Microsoft Word को सिलेट करना है, ठीके, देखिए, यह Microsoft Office का पेज है, ठीके, अगर आपको MSWord के बारे में जानकरी नहीं अभी तक, आप जल्दी ही MSWord के बारे में कुछ जानकरी हासल किजिए, नहीं तो feature में थोड़ी वहुत प्रॉब्लम आ सकता, सबसे पहले देखिए, फाइल, कानार पे देखिए, लेप टप कानार पी, फाइल, होम, इंचाट, पेज लियाओ, रिफरेंस, मेल लिंग, रीव्यू, भीव, ठीके, फाइल ते आपको क्या है, पेले इसको नहीं आप ही, वाड़, टूट, थाउजन टेन, एक्सप्लर, ओइंटू, ठीके, माइक्रोफट आप इसका, एक्सप्लर है, ओकी, देखिए, इमेश वाड़, यह हो गया, फाइल, ठीके, देखिए, इस फाइल के अंदर में, क्या-क्या है, हों इंशे फाइज लेयाट्स सारे चीज यहाँभी, sme सरे काम MS Word पर आप इजली किसे कर सकते हैं पहले आपको कुछा चीज किसके लिए यूज क्या जाता है कुछा टूल किसके लिए यूज क्या जाता है अगर आपको पता हो गया तो आप इजली MS Word में काम कर सकते हैं ठीके फाइल फाइल में क्या क्या है अगर अगर अब कुछ डॉक्मेंट कर रहा है कुछ फाइल कर रहा है अगर निव फाइल क्रेड कर रहा है तो आपको सेफ करना पड़ेगा ठीके तो सेफ पर आप करेंगे है इस फाइल को सेफ किया वाड़ 2010 इस फाइल को मैंने सेफ किया कि यह अगर मेरे को इस फाइल का नियम और करना है तो मेरे को जाना है अगर आप new file create कर रहा है तो direct आप save जाना है ठीक है अगर आप file save कर चुका है उसी page में फिर काम कर रहा है तो आप बस save में क्लिक करना है आपको दूबरा name ढालने के लिए कोई जोर्मत नहीं है कि आप कीबोर में कंट्रूल इस प्रेस करके भी फाइल को सेब कर सकते हैं अगर आप कोई old file पर काम कर रहा है आप चाहते हैं कि इस file को और new file पर सेब करना है तो आपको पाइल के बारे में इनफरूमेशन यहां पर दीखी को इसको कहा जाता है कि कोईख आक्सस बोलबा को स्थमाइज पूईक श्चैस टूलबार एक क्या होता है कि अगर आप किस टूल्श को कूईस करना तो आब यहां पे अप्टिव कर सकते डियक्टिबिक कर सकते summer add कर सकते रिम्मे भी कर सकते जैसे कि कुई टे डिट करना है new open open released file ठीक अब यहां पे이스स टूल यूज कर सकते कुईख करने के लिए छीक लिए योरा फॉंट त्सक्राइब बहुत सारा यहां पर Quick Access Toolbar यूज कर सकते क्विक यूज करने के लिए दिन यहां पर दिखिए font यहां पर बहुत सरा fonts है आप fonts को यूज कर सकते हैं बहुत सरा fonts available है इसमें इसमें दिखिए B का मतलब क्या है यहां पर की बोल्ट करना है ठीकिए दिन साइड में दिखिए आई थोड़ा सा त्यड़ा है इटाली के लिए इसको यूज कर जदा है दिन यू मतलब अंडर्लाइन किस चीज को अंडर्लाइन करना है तो आप इसको यूज कर सकते हैं ठीकिए इसमें आप देखिए वर्ड 2010 Microsoft वर्ड इसको कहा जाता है टैटल बार क्या कहा जाता है टैटल बार यह फाइल हो गया कि यह क्विक एक्सेस टूल बार है कि टैटल बार है कि देखिए कि सारे चीज यहां भी इसको रूलर कहा जाता है स्केल भी आप कह सकते हैं ठीक है देन स्क्रोल बार होरीजिंटल स्कूल बार वर्टिकल स्क्रोल बार है यह हो गया आपका पेज ठीक है कि देन कि यहां पर एंड में देखिए कि स्टाट्स बार इसको कहा जाता है स्टाट्स बार कि देखिए पेज वार्ड कि एंड लांग्वेज कि इसका नाम क्या है स्टाट्स बार कि यहां पर आप देखिए कि राइट साइड कि बटम में देखिए कि ब्यूब बटन जूम कंट्रूल कि इसमें ब्यूब बटन देखिए पूल साइज इसको कहा जाते ब्यूब बटम इसमें बटम प्यूम प्यूम साइज को कि इसे को यहां पर यहां पर पी फाइप हंडडर्ट तक जूम कार सकते इंड तक जूम्हां कार सकते हैं है हाइस्ट फाइपांडर्ड है और लोएस्ट टेंड है ठीक है यह जूंप कर तूंट प्रिंट करने के लिए आपको फाइल फ्रिंट जाना है अधर्वाइस आप कीबोर्ड में कंट्रूल प्लस पी भी प्रेस कर सकते हैं ठीक है कि देखिए प्रेंट बहुत इंपोर्डाउंट चीज है क्योंकि बहुत सरा पेज़े से किस डॉकुमेंट में किस प्रेंट करना है तो आपको सेट करना है प्रेंट करने से पहले थे अगर आपको एफ और पिपर में लिपर कुस्ट करना है ठीक है तो पहले आपको एफ हorschव साइस का पेपर को सिलेट करना है 2015 करना है यह प्र साइस हमार्श कर सकती हैní माच प्लिट कर dub कर सकती क्रिण पर क्लिए करने के पाद आपको इस प्रकार का इंटरफल साइ 있는 प्रिंटर केpless के आए पहले आपको प्रिंटर को सिलिट्स करना है कोपि कितना पीज निकालना आ यहाँ पर कोपी है ना आप में कुछ page को भी निकाल सकते हैं then print one side अगर आपको जोड़ रहते हैं तो बहुत side पर प्रेंट करनाय भी अपकाल सकते हैं ठीक है कि प्रिंट कस्टम रेंज आड़ करके आप आपके साफ से प्रेंट निकाल सकते हैं ठीक है आप यहाँ भी प्रेंट कर सकते हैं एक प्रट्रेट दुसरा लेंट कर सकते हैं ठीक है एक प्रेंज में कितना से निकल आए मतलब एक प्रेंज में कितना प्रेंट करना है तो आप चाहें तो दू कर सकते चार कर सकते छे कर सकते आप आपके साफ से सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर अगर आप इस चैनल पे नया है अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि सब्सक्राइब कर दिजिए इसका साथ बेर आइकन को भी प्रेस कर दिजिए देन पेज सेटप दिखिए मार्जिन पेपर लेयाउट है ठीक है सारे चीज हम एक एक करकेट डिसकस करेंगे दिखी फाइल यहाँ पी क्या एक कलम में दिखी सेव सेवाज आपन दूसरा कलम पे दिखी रिशेंट डाकमेंड तिसरा कलम पे दिखी रिशेंट प्लिशेश ठीक है दिखी मैंने यहाँ पी रिशेंट पे गया पेले कलम पे मैंने को क्या कि रिशेंट सेव सेवाज सरे चीज सो कर आए दूसरा जो कलम है रिशेंट डाकमेंड मैंने रिशेंट कौन सा डाकमेंड पे काम क्या तिसरा रिशेंट प्लेसेश थांकियो दूस्त आज के ल प्रेवलिंगी